अब हम कोई और विस्तार देखते हैं ए बी और सी के योगफल का वर्ग जैसे इसके वर्ग को हम ऐसे लिख सकते हैं जो रमने पता ही है क्या से करना है ए को इसके सब ए को इसके सब और सी को इसके सब तो ऐसा हो अगर हम देखें तो इससे यह ऐसा बने वार्ग यानि एक का वर हुझे हम दी का और गार सी का और गार और इसमें एभी है एभी और एभी यह दोनों दो अने कारण दो बार अने कारण तो मैं ऐसे लिख सकते हैं फिर एसी विज दो बार है तो इसे लिख सकते हैं और बी शी भी दो बार है तो असे लिख सकते हैं तो ए बी और सी के योगफल का वर्ग A का वर्ग, B का वर्ग, C का वर्ग, और A और B के गुनफल का दुगना, A और C के गुनफल का दुगना, और B और C के गुनफल के दुगनी, इन सभी का योगफल होता है अब हम इसे 6 रफल के आधार पर भी समझ सकते हैं अगर हमने एक वर्ग जिसका बुजाओं का माप A, B और C का यो फल है तो हम इसे 9 भागों में बाट सकते हैं जिसमें इसके ये एक वर्ग हुआ, ये एक वर्ग है, ये एक वर्ग है और बाकी सब आयात है इस वर्ग का छेत्रफल इसके बुजाओं का माप A है तो इसका छेत्रफल A का वर्ग होगा इस वर्ग का इसके बुजाओं का माप B है तो इसका छेत्रफल B का वर्ग होगा इसके बुजाओं का माप P है तो इसका छेत्रफल C का वर्ग होगा और जो यह दो है इसके बुजाओं का माप A और B है और इसके भी बुजाओं का माप A और B है तो इसका चेतरफल A B और A B होगा इस आयात का चेतरफल C और A का गुंपल होगा और इस आयात और इस आयात का चेतरफल C और B का गुंपल होगा अब हम इस बड़े वर्ग का चैत्रफल डूनते हैं जो कि इस वर्ग के भुजाओं का माप ये है और इसका चैत्रफल इसका वर्ग होगा अब ये ही है जिसका में विस्तार डूनना है तो इस वर्ग का चेत्रफल इनसा भी छोटे छोटे बागों के चेत्रफल का योगफल के समान होगा इसलिए ये इनसा भी छोटे छोटे बागों के चेत्रफलों के योगफल के समान होगा जो कि ये है अब ये हमें आसानी से मिल गया अब हम एक उधारन देखते हैं, अब हमें इसका विस्तार लिखना है, यहां फी का मान, माइनस दो हो गया, पहले में वो विस्तार लिख देता हूँ, जितना जल्दी हो सके, इन सभी विस्तार याद रखना बहुत आवश्यक है, यह हुआ, अब तो इसका विस्तार, यह होगा, यहां भी सी है, उसकी जगा माइनस टू डाल दो, तो यह होगा, चलो, अब हमें इसे सरल करना, यह भी हम उसी प्रकार से कर सकते हैं, जिस प्रकार से हमने पहले बाकी प्रश्न किये थे, मतलग, अब हम इसका विस्तार निकालो, और इसका विस्तार निकालो, इससे इसको घटा लो, हमें इसका सरल विस्तार मिल जायेगा, तो पहले में इन दोनों का विस्तार लिख देता हूँ जो कि यह है और इसका विस्तार यह होगा यह हमने पहले भी देखा तो यहां भी होई यह तो इसको इसे गटाने पे हमें यह दोनों समाने तो इसको इससे गटाने से जीरो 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 लेकिन यह दोनों 0 नहीं होगा क्योंकि यहां एक घटाने का चिन है तो इसको इससे घटाने पे इन दोनों का योगफल हो जाएगा यानि ऐसा हो जाएगा और यह भी वही बात हुई तो यह ऐसा हो जाएगा चलो अब हम किसी और चीज़ का विस्तार देखते हैं इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ए और बी का योगफल और और बी का योगफल का वर इन दोनों का घुनफल यह हमने पहले पहड़ा था तो ऐसा होगा यह तो हमने पहले पढ़ा था तो यह इसको इसके साथ और इसको भी इसके साथ तो आसा होगा आसा होगा यह ऐसा होगा और ये बी का गनव यह देखे यह और ये समान है ये और ये समान है तो 2 और 1 तीन हो जाएगा, तो ये एका घंड़, और ये ऐसा हो जाएगा, और ये ऐसा हो जाएगा, और ये एका घंड़ उबातो, इसमे पहला और ये चोता पद, पहले और दूसरे पद का घंड है, और दूसरा पद पहले पद का वर्ग तथा दूसरे पद के गुमफल का तिगुना है और तीसरा पद पहले पद तथा दूसरे पद के वर्ग का तिगुना है चलो अब इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं ऐसे जरूदर करें तो मतलब इसमें और इसमें A और B समान है तो ऐसा हो जाएगा इस प्रकार हम इसे बहुत आसानी से याद कर सकते हैं पहले का घंड दूसरे का घंड और पहले और दूसरे का घंड और जो अंदर A और B का योगफल का इन सबका घंड अब हम किसी और का विस्तार देखते हैं पिछले प्रश्ण में B की जगा अगर माइनस B रख दें तो इसका विस्तार आ जाएगा पिछले प्रश्ण में का विस्तार था तो इसमें बी की जगा माइनिस भी रखें तो ऐसा होगा इसको हम लिखें तो यह ऐसा हो जाएगा अगर हम इसको वर्ग ढूंडे तो माइनस भी का वर्ग बी के वर्ग के समान होता है तो इसका विश्तार यह हो जाएगा इस विश्तार और इस विश्तार में कोई अंतर नहीं है सभी पत समान है बस शिर्फ यहां दो प्लस की जगा यहां दो माइनस है अब हम किसी और चीट का विश्तार देखते हैं देखो मैं अभी इसका विश्तार ढूंड रहा हूँ तो आपम इसका विश्तार दोंतें पैले यह इसका विश्तार क्या अगा पैले इसको इसके साथ, फिर इसको इसके साथ, तो ऐसा होगा यह और यह ऐसा होगा तो इसको साथ करने पर ऐसा हैगा तो यह और यह समान है, तो यह और यह कट जाएंगे लग इसका और इसको गटाएंगे, समान चीजों को गटाएंगे तो जीरो होता है यह और यह समान है, तो यह भी गट जाएगा तो इसका ये और ये समान है यानि इसका विस्तार ये हुआ उधारन से अगर तुम्हे अगर एका माप 3 है और बी का माप 4 है तुम्हे इसका घंड शायद नहीं पता हो तो तुम ऐसे कर सकते हो तीन और चार का योगफल पता ही होगा तीन का वर्ग पता होगा ये भी पता होगा और ये भी पता होगा इससे हम इसके गण और इसके गण का योगफल आसानी से ढून सकते हैं तो ये ऐसा होगा याद करोगे तो यह भी हमने कहीं देखा है यह ऐसा होगा जो कि ऐसा होगा तो इसके और इसके गहन का योगफल एक्यानमे के समान होगा जो कि हम बहुत आसानी से डून सकते हैं नहीं तो हमें इन दोनों के गर्ण का माप की जानकारी होनी चाहिए थी यहाँ प्लस है तो अगर हम माइनस भी रखेंगे तो क्या होगा हम देखते हैं मान लो हमें इसका विस्तार चाहिए अब तो यह होगा इसको इसके साथ और इसको इसके साथ तो ऐसा होगा तो जल जली लिख देता हूँ यह कट जाएंगे क्योंकि हम समान और समान को गटाते तो कटी जाता है तो यह ऐसा हो गया इसके साथ होगा अब हम एक उडारम देखते हैं अगर हमें ए और दो के योकफल का के घंड क्या विस्तार ढूणना है तो हमने पढ़ाता कि इसका विस्तार यह है तो इसका विस्तार यह होगा जहां जहां भी है उसके जगां में टू रखना है बस तो ए और दो फल दो के योकफल का घंड यह होगा अब हम एक और एक उधारन देखते हैं यह एक मैत्वपूनिक उधारन है अगर हमें सत्रा का घंड ग्याद करना है जोकि आसान नहीं है हमें सत्रा को सत्रा से गुना करना पड़ेगा फिर उसके गुनफल को फिर से सत्रा के साथ गुना करना पड़ेगा तो इसलिए हम ऐसे कर सकते हैं अगर हमें दो का घंड पाता है तो हमें बीस का भी घंड पाता है तो सत्रा बीस के पास होने का कारण हम सत्रा को ऐसे लिख सकते हैं अगर हम इसका घंड डून ले तो सत्रा का घंड होगा हमने यह भी पड़ाता कि इसका विश्तार ऐसा होता है तो यह ऐसा होगा दो का घंड आठ होता है तो इसका घंड आठ अजार होगा और 20 का वर्ग 400 होता है चार और 9 का गुणफल 36 होता है तो यह 36 होगा और 3 का वर्ग 9 होता है तीन दो और 9 का गुणफल 54 होता है तो यह 540 होगा और 3 का गुणफल 27 होता है तो इससे इसको और इसको जोड़ दो और इसको और इसको जोड़ दो तो यह ऐसा होगा तो 17 का गुणफल 4913 होगा पश्ट करो कि निमन लिखित समानता जरुशमिका है नहीं है यहां एक समानता दी गई है यह सरुशमिका है या नहीं यह हम कैसे पता कर सकते हैं हमने सर्रू समिका के परिभाशा में पढ़ा था अगर हम किसी भी चर्का कोई भी मान दें तो डायां और बायां पक्ष समान होना चाहिए यहां सिर्फ एक ही चर्रे जो की है अब हम मान लें कि एका माप शून्य है तो बायां पक्ष शून्य होगा लेकिन दायां पक्ष शून्य नहीं है इसलिए यह सर्वसमिका नहीं है अब हम एक और एक अधारन देखते हैं इसको हमें अभी सरल करना होगा तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं यह मैं क्यों लिख रहा हूं यह आप थोड़ी देर में समझ जाओगे इन दोनों में यह एक्स और एक्स का वर्ग है और यह दो और एक्स का गुनफल है तो मतलब उल्टा जा रहे है पहले हमने यह फढ़ा ता अब हम उल्टा कर सकते हैं मतलब हम किसी को भी, किसी प्रकार में भी बदल सकते हैं, जो प्रकार असान लगता है, हम अपने आवशक्ता के अनुसार उस प्रकार में बदल सकते हैं, हमें दोनों सीखना बहुत आवशक है, तो ये, इसका विस्तार ये होगा, तो इसको सरल करने पर हमें ये मिलेगा, हमने अभी बहुत सारी सर्व समिकाएं फड़ ली है बस इतनी सर्व समिकाएं नहीं होती है अन्य कई सर्व समिकाएं होती है जो कि अब फड़ना अशक नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए कि यह भी होता है अब हम देखते हैं कि हमने आज क्या-क्या फड़ा आज हमने इतने सारे सर्व समिकाएं पड़ीं। आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद।